ओलेह गिरमान अपने ट्रैक्टर और खेती के औजारों को झाड़ पोंछ रहे होते, लेकिन उनके पास कुछ बचा ही नहीं है। यहाँ रूसियों का कब्जा था और जब वो गए तो सब कुछ साथ ले गए।
Було дуже боляче. І потім, <clears throat> коли е, спілкувався зі своїми колегами,
ये बहुत दर्दनाक था। मैंने अपने कुछ साथियों से बात की और बहुत तकलीफ हुई। कुछ खेत पूरी तरह बर्बाद हो गए हैं।
у деяких розбито все.
लोगों ने बताया कि रूसी वहां आए जहां एक गाय खड़ी थी। उन्होंने गाय को गोली मारी और उसकी टांगें खाने के लिए ले गए।
Хлопці розповідали, що отак от заходили, корова стоїть, вистрелили, вбили <clears throat> корову, відрізали ногу на шашлик.
जंग से पहले यहाँ ओलेह के पास तीस कर्मचारी थे, लेकिन तब से उन्हें पांच लाख यूरो का नुकसान हो चुका है। एक छोटी कंपनी के लिए ये बहुत बड़ा नुकसान है। रूसी सैनिक जब Kharkiv से चले गए तो लोगों ने राहत की सांस ली, लेकिन वे इस जगह को बारूद के ढेर पर बिठा गए।
Вот это их позиции были.
रूसी सैनिक यहाँ पर थे तो उन्होंने सामने की सारी जमीन पर माइंस बिछा दी और यहाँ मेरा सारा खेत है।
Поэтому перед собой они все минировали. И вот это как раз мои все поля.
अब यहाँ क्या है, हम बस अंदाजा लगा सकते हैं।
Что на вот этих крайних полях можно только догадываться.
ओलेह जहां जुताई और बुआई करते, उस खेत में भारी उपकरण चलाना अब बहुत खतरनाक है।
На мій погляд, це протитанкова міна.
मेरे हिसाब से ये एंटी टैंक माइन है और यहाँ शायद किसी तरह का जाल बिछाया गया था।
Лежала вона ось тут поруч. А тут, мабуть, якимсь сюрпризом.
माना जा रहा है कि पूरे Kharkiv में माइन और जिंदा गोला बारूद बिखरे हुए हैं। कुछ चीजें खोजना आसान है। ये मिसाइल की पूंछ है। इसमें रशियन स्मेर्श का इंजन लगा है और कौन जाने जमीन के नीचे क्या हो। यहाँ कोई खेती नहीं होगी जब तक बारूदी सुरंग रोधी टीम ये जमीन साफ नहीं कर देती।
No farming will take place in this soil until the place has been cleared by a professional mining team. And this is the situation thousands of farmers in many parts of Ukraine at the beginning of the season.
यूक्रेन के बहुत सारे इलाकों में हजारों किसानों का यही हाल है और अभी सीजन शुरू ही हो रहा है। लेकिन कुछ लोग जोखिम लेने को तैयार हैं। यूरी का ट्रैक्टर एक माइन पर चढ़ गया। वो खुशकिस्मत हैं कि वो बच गए।
Сюди, сюди, ну тут більше, тут так.
टुकड़े यहाँ, यहाँ, यहाँ ज्यादा लगे।
Нормально, буде довго заживати.
मुझे ठीक होने में लंबा वक्त लगेगा। ये बहुत फैला हुआ घाव है।
Там
कुछ टुकड़े धातु के थे, ज्यादातर प्लास्टिक रबड़ के थे।
оторвана. Железо, мало осколків, в основному пластик, резина.
अब ज्यादा तकलीफ नहीं है, लेकिन पहले दिन तो जान निकल गई थी।
Зараз нормально. Це в перший день було не весело дуже.
वो कहते हैं कि वो खतरे के बावजूद काम जारी रखेंगे। उन्होंने हमें खुद से हटाई गई माइन भी दिखाई। ये तो बस वो थोड़ा सा सामान है जो उन्हें खेत में मिल गया।
Не я ж один, не я ж перший там.
जहां तक मैं जानता हूं कि यूक्रेन में चोटिल होने वाला मैं ना तो पहला इंसान हूं और ना ही आखिरी।
Насколько я знаю, по Україні я не перший і не, і, і не последний, это сто процентов.
Підірвався.
इस पूरे इलाके के खेतों में हालो ट्रस्ट की बारूदी सुरंग हटाने वाली ऐसी टीमें हादसे रोकने की हर मुमकिन कोशिश कर रही हैं। वे कई अलग अलग खतरों से रूबरू हो रहे हैं।
Anti-personnel mines with pressure plates, anti-personnel mines with fragmentation, uh, mines, uh, grenades, wires, uh, your uh, bombs, cluster munitions Ukraine, anti-vehicle mines in plastic and metal cases.
प्रेशर प्लेट वाली anti personnel mine, bounding fragmentation वाली एंटी पर्सनल माइन, तारों से जुड़े ग्रेनेड। हमें यूक्रेन में इस्तेमाल हुआ तमाम गोला बारूद मिल रहा है। प्लास्टिक और धातु के केस में एंटी व्हीकल माइन।
इनका अनुमान है कि सुरक्षित घोषित किए जाने से पहले 30 से 40 फ़ीसदी यूक्रेन को जांचने की ज़रूरत है।
We have people that are not being able to walk on their own land, in their own yard, picnic, or walk freely because of the mines.
यहाँ ऐसे लोग हैं जो अपनी ही ज़मीन पर नहीं चल सकते। वो लैंड माइंस की वजह से अपने ही यार्ड में पिकनिक मनाने नहीं जा सकते।
In the other hand, they can't cultivate their land, and which is like uh, most cases the first uh, source of income for the family.
दूसरी तरफ वो अपनी ज़मीन पर खेती भी नहीं कर सकते, जबकि ज़्यादातर लोगों के लिए खेती ही आय का प्राथमिक जरिया है। इंफ्रास्ट्रक्चर की दिशा में सोचा जा सकता है, लेकिन वहां भी लोग नहीं जा सकते।
Can be infrastructure area that are
यूक्रेन में हो रहे हादसों की संख्या लगातार बढ़ रही है।
just in Ukraine, we are seeing the number of accidents increasing.
जंग चाहे जितनी लंबी खींचे, लैंड माइंस का खतरा उससे भी आगे तक बना रहेगा। अब तक मदद का इंतज़ार कर रहे किसान ओलेह गिरमान अब खुद ही अपना खेत साफ़ करने की सोच रहे हैं। वो कहते हैं कि अगर वो समय से खेती शुरू नहीं कर पाए तो लोग चले जाएँगे और फिर कभी नहीं लौटेंगे।